अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, मैं माजिद अली, आपका कंप्यूटर टीचर, आपका Android का टीचर। तो आज हम बेसिकली बात करेंगे, हम लोगों ने क्या किया था, Android Studio में सिस्टम की रिक्वायरमेंट को समझा था और Android सॉफ्टवेयर को समझा था। फिर मैंने आपको Android की कुछ रिक्वायरमेंट सिस्टम की बताई थी। तो अगर मैं अपने सिस्टम का थोड़ा सा बता सकूँ आपको, मैं स्टार्ट पे क्लिक करता हूँ। क्यों क्लिक कर रहा हूँ? ताकि आप ये चेक कर सको कि आपके सिस्टम में वीजीए कार्ड कितना लगा है। तो मुझे बेसिकली एक बंदे ने टेक्स्ट भी किया था, उस पर कमेंट्स किया था, तो उसने कहा सर कैसे चेक करना, आप यहाँ पर लिखिए D X D I A G direct diagnostic, आप इसे ओपन करेंगे, जी लिखना, ठीक है जी। ऊपर लिखा ये देखिए D X D I G लिखा है, ये बॉक्स हमारे सामने आ चुका है। आप जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे तो ये हमारे सामने एक पेज लोड होके आ रहा है जो बता रहा है इसमें मेमोरी, मैंने रैम इसमें चार जी बी फ़िलहाल की है, लेकिन और इसमें मेरे पास दो जी बी पड़ी, मैं वो भी ऐड कर लूँगा, लेकिन इंस्टॉलेशन के लिए सिर्फ चार जी बी करके दिखाया है कि इसके ऊपर काम हो सकता है। और उसके बाद विंडो मेरी सेवन है, प्रोफेशनल थर्टी टू बिट विंडो है, और ये भी मैंने आपको कहा था, साथ कहा था उस चीज़ का, ये ऊपर डिस्प्ले में जाना है। ये मेरे सिस्टम में जो टोटल वीजीए कार्ड लगा है वो है वन सिक्स थ्री फोर, मतलब कि सोलह सौ एम बी का एक मेरे पास इसमें वीजीए कार्ड लगा है। अच्छा, मैंने कहा था वन थाउजेंड कम अज़ कम होना चाहिए, वन जी बी कार्ड हो तो बहुत अच्छी बात है आपके लिए। तो मैंने फ़िलहाल ये ऐड किया है। अगर सिस्टम की स्पेसिफिकेशन देखनी है तो मैं इस पर राइट क्लिक करके इसकी प्रॉपर्टीज़ में जा रहा हूँ। तो ये सिस्टम जो मैंने जुमला बोला था कि विंडोज़ सेवन और सर्विस पैक वन, इस वक्त जो उस विंडो पे हम काम करें वो है सर्विस पैक वन। तो इसको हम होने देते हैं यहाँ से ओपन। चार जी बी रैम है, ये मेरा processor three point two gigahertz processor है, ए एम डी प्रोसेसर है। अब मैं इसे करता हूँ मिनिमाइज़। चलते हैं अपने सेटअप के लिए। Android जहाँ पे मैंने किया था इस पर राइट क्लिक करना है और रन एज ए एडमिनिस्ट्रेटर पे क्लिक कर देना आपने इसकी इंस्टॉलेशन करने के लिए। और नीचे अभी मैं नेट कनेक्ट बिल्कुल नहीं किया हुआ, आप करके रख सकते हैं, कोई इशू वाली बात नहीं, सिर्फ दिखा रहा हूँ कि डाउनलोडिंग के बाद इसकी इंस्टॉलेशन की क्या नेट की ज़रूरत पड़ती है कि नहीं पड़ती। मैं इसे येस कर रहा हूँ। एक मैसेज सामने आया था, मैंने येस किया, मैं भी आपको रिकॉर्डिंग में वो नज़र आ रहा है कि नहीं आ रहा। Welcome to Android Studio setup, हम इसे नेक्स्ट कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे Android वर्चुअल डिवाइस, इस पर टिक में भी आपका ना लगा आप इस पर टिक लगा लीजिएगा, नेक्स्ट कर देना। सी ड्राइव के अंदर इंस्टॉल हो रहा है, हम कहते हैं बिल्कुल ठीक है, नेक्स्ट। और यहाँ डोंट क्रिएट शॉर्टकट, आप इस पर ना क्लिक करें, शॉर्टकट नहीं बनेगा। मैं कहता हूँ बस ऐसे ही रह जाए जैसे है, इसे कर देता हूँ इंस्टॉल। अब ये हमारा सॉफ्टवेयर इंस्टॉल होने जा रहा है अपने कंप्यूटर में, ताकि हम जो भी नेक्स्ट काम करना चाहें इसमें आसानी से कर सकें। और हम लोग Android के मुतल्लिक जो भी कोडिंग्स हैं उनको बेसिक तरीके से जो जो ज़रूरियात हैं उनको बिल्कुल छोटे छोटे मेथड से इसको कवर करने की कोशिश कर रहे हैं। अगर पिछली दोनों वीडियो में कोई आपको मसला मसाइल आया तो मेरे साथ लाजमी शेयर कीजिएगा, क्योंकि मैं इसको बिल्कुल पॉइंट टू पॉइंट बनाना चाह रहा हूँ और क्लियर करके आपको ये समझाना चाह रहा हूँ और शॉर्ट से शॉर्ट वीडियो रख के समझाना चाह रहा हूँ ताकि आपको ये क्लियर हो जाए। तो ये आपको कहते हैं installation complete, setup was successfully completed. उसके बाद मैं कहता हूँ ये नेक्स्ट, और ये कहता है स्टार्ट। मैं कहता हूँ चलिए टिक आप क्लिक करके भी स्टार्ट कर सकते हैं, मैं टिक ख़त्म करके फिनिश कर देता हूँ ताकि लोड ना हो।
लोड ना होगा मतलब कि मैं स्टार्ट मेन्यू में जाता हूँ, यहाँ देखिए लिखा आ रहा है Android Studio. अगर मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो कौन सा एरर देता है, ये देता है एरर। ओके करता हूँ, इसके बाद कौन सा एरर आता है, एक ये एरर आता है जी, fail to load J M D L L वाली एक फ़ाइल है जो कहते हैं जी इंस्टॉल नहीं। इसका मेन मकसद क्या है, if you already have thirty two bit J D K. हम नेक्स्ट video में समझने लगे हैं कि जे डी के, अब ये Android के लिए हमें जे डी के चाहिए होता है। मैं इस पॉइंट में सिर्फ इतना था कि आपको इंस्टॉल करना आ जाए। जब इंस्टॉल करेंगे तो ये एरर आता है। पहले मैं इंस्टॉल करके भी छोड़ सकता था, लेकिन एरर दिखाने का मसला कि आप परेशान ना हो कि आपका एरर आ जाए तो ये एरर आएगा। इस एरर को कैसे रिजोल्व करना है, मैं उसके लिए आपको नेक्स्ट जे डी के वगैरह इंस्टॉल करना और जे डी के का क्या एब्रीविएशन है, तमाम चीज़ें बताने की बिल्कुल कोशिश करूँगा। अगर यहाँ तक कोई मसला मसाइल आता है तो प्लीज़ मेरे साथ शेयर कीजिएगा। Video अच्छी लगी तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा। जिन दोस्तों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो अब सब्सक्राइब कर लें। अब आपके पसंद का कोर्स पे अपलोड किया जा रहा है तो आपको डेली बेस पे उम्मीद है कि शाम छः बजे इसकी video मिल जाया करेगी। तो मैं माजिद अली आपसे चाहूँगा मुलाकात नेक्स्ट करनी नेक्स्ट video में। तमाम दोस्तों को मेरी तरफ से अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।